नमस्कार, हमारी राय में आपका स्वागत है। महिला और बाल अधिकारों को ध्यान में रखते हुए Supreme Court ने एक अहम फैसला सुनाया है। देश की सबसे बड़ी अदालत ने यह कहा है कि नाबालिग पत्नी के साथ शारीरिक संबंध रेप माना जाएगा। Supreme Court ने IPC की धारा 375 सेक्शन 2 को गैर संवैधानिक बताया है। धारा 375 सेक्शन 2 के मुताबिक 15 से 18 साल की बीवी से उसका पति संबंध बनाता है तो उसे दुष्कर्म नहीं माना जाएगा। कोर्ट के फैसले के अनुसार यदि नाबालिग पत्नी एक साल के भीतर शिकायत करती है तो पति पर रेप का मुकदमा चलेगा। यूं तो बाल विवाह गैरकानूनी है और इस लिहाज से 18 साल से कम उम्र की लड़की या 21 साल से कम उम्र के लड़के का विवाह ही अपराध माना जाना चाहिए, लेकिन यह भारत की विडंबना है कि आज यहाँ बाल विवाह धड़ल्ले से होते हैं। इसका सबसे ज़्यादा शिकार मासूम लड़कियां होती हैं। 2016 के नेशनल फैमिली Health सर्वे के अनुसार देश में लगभग 27% लड़कियों की 18 साल की उम्र में उम्र से पहले शादी हो जाती है। 2005 में यह आंकड़ा 47% के करीब था। बच्चों के अधिकारों से जुड़ी इंडिपेंडेंट थॉट नामक एक संस्था ने 2013 में एक याचिका दायर की थी कि 18 साल से कम उम्र की पत्नी के साथ शारीरिक संबंध को बलात्कार मानना चाहिए। याचिकाकर्ता की तरफ से कहा गया था कि बाल विवाह से बच्चों के अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। बाल विवाह बच्चों पर एक तरह का जुर्म है क्योंकि कम उम्र में शादी करने से उसका यौन उत्पीड़न ज़्यादा होता है। ऐसे में बच्चों को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है। याचिका में कहा गया था कि 15 से 18 वर्ष की लड़कियों की शादी अवैध नहीं होती है, लेकिन इसे अवैध घोषित किया जा सकता है। याचिका में यह भी दलील दी गई थी कि इतनी कम उम्र में लड़कियों की शादी से उसके स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है। दरअसल IPC की धारा 375 सेक्शन 2 के मुताबिक 15 से 18 साल की पत्नी के साथ यौन संबंध को रेप की परिभाषा से बाहर रखा गया था। इस तरह तो विवाह की आड़ में बाल यौन शोषण हो ही रहा था। यह पॉक्सो कानून की भावना के भी खिलाफ था। पॉक्सो यानी prevention of children from sexual offence. देश में बाल यौन शोषण को रोकने के लिए यह बनाया गया कानून है। पॉक्सो कानून में किशोरी को परिभाषित करते हुए उसकी उम्र 18 साल बताई गई है। इसी तरह से जुवेनाइल जस्टिस एक्ट जो है उसमें किशोर किशोरियों की परिभाषा भी 18 साल बताई गई है। केवल IPC की धारा 375 सेक्शन 2 में ही किशोरी की परिभाषा अलग थी। अब इस फैसले से यह विसंगति दूर होगी। इससे पहले इस याचिका में सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार ने अदालत से आग्रह किया था कि वह इस धारा को रद्द न करे और संसद को इस पर विचार करने के लिए और फैसला करने के लिए समय सीमा तय कर दे।
केंद्र सरकार ने Supreme Court में कहा था कि बाल विवाह सामाजिक सच्चाई है और इस पर कानून बनाना संसद का काम है, जिस पर Supreme Court ने तल्ख टिप्पणी की थी कि सती प्रथा भी सदियों से चली आ रही थी, लेकिन उसे भी खत्म किया गया। जरूरी नहीं कि जो प्रथा सदियों से चली आ रही है वो सही हो। बाल विवाह के मामले में सुनवाई करते हुए Supreme Court ने कहा कि कानून में बाल विवाह को अपराध माना गया है, उसके बावजूद लोग बाल विवाह करते हैं। कोर्ट ने टिप्पणी करते हुए कहा था कि ये Marriage नहीं Miraj है, इसलिए उम्मीद करनी चाहिए कि सर्वोच्च अदालत के इस फैसले का समाज सम्मान करेगा और अपनी बच्चियों की सुरक्षा के बारे में सोचेगा। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।